नमस्कार, मैं Jalaluddin kathat, एसोसिएट प्रोफेसर, इतिहास विभाग, सनातन धर्म, राजकीय महाविद्यालय ब्यावर, आधुनिक विश्व का इतिहास की क्लास में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम फोकस करेंगे इटली में फासिस, फासिस्ट अधिनायक तंत्र की स्थापना या फासीवाद की स्थापना। इटली में फासीवाद का जन्म कैसे हुआ, किसने किया, क्यों हुआ, क्या परिस्थितियां थी और ये क्या है, फासिस्टवाद क्या है, फासीवाद क्या है, इसके ऊपर हम आज प्रकाश डालेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं फासीवाद का अर्थ। अंग्रेजी के फासिज्म शब्द या फांसी शब्द लेटिन भाषा का है, जिसका अर्थ छड़ियों का बंडल या समूह और एक कुल्हाड़ी होता है। प्राचीन रोमवासी इसे अनुशासन का प्रतीक मानते थे। मुसोलिनी ने फासीवाद दृष्टिकोण सी दृष्टिकोण की इस प्रकार व्याख्या की है, फासीवाद कोई ऐसा सिद्धांत नहीं है जिसकी प्रत्येक बात को विस्तार पूर्वक पहले से ही स्थिर कर लिया गया। फासीवाद का जन्म कार्य किए जाने की आवश्यकता के कारण हुआ, इसलिए फासीवाद आरंभ से ही सैद्धांतिक होने के बजाय व्यवहारिक है। सन 1924 में मुसोलिनी ने एक लेख में लिखा था, हम फासीवादियों में परंपरागत राजनीतिक सिद्धांतवादियों की मान्यताओं को तोड़ने का साहस है। हम अभिजात्य तंत्रवादी भी हैं और प्रजातंत्रवादी भी, क्रांतिकारी भी हैं और प्रतिक्रियावादी भी, श्रमजीवी भी हैं और श्रमिक विरोधी भी, शांतिवादी भी हैं और शांति विरोधी भी। इतना ही पर्याप्त है कि हम लोगों का एक स्थिर दृष्टि बिंदु है। राष्ट्र अन्य सब बातें बाद की है। स्थिर बिंदु क्या है? राष्ट्र, अन्य सब बातें बाद की हैं। सन उन्नीस सौ उनतीस में मुसोलिनी ने ये तथ्य तय किया कि फांसीवाद को प्रेरणा देने वाले कुछ सिद्धांत होने चाहिए। ये कार्य राजाज्ञाओं द्वारा हुआ। इन सिद्धांतों के आधार पर फांसीवाद का जो दर्शन बना, उसे अनेक विचारक दर्शन या फिलोसफी की संज्ञा देने को तैयार नहीं है। फांसी और नाजी पद्धतियाँ आतंकवाद पर आधारित है। सत्तारूढ़ रहना ही इन आंदोलनों के नेताओं का एकमात्र उद्देश्य रहता है। परंतु आलोचकों का यह कहना ठीक नहीं है कि फांसीवाद का कोई अपना दर्शन या सिद्धांत नहीं है। प्रोफेसर केटलिन के शब्दों में यह इनकार करना निरर्थक है कि फांसीवाद का कोई सिद्धांत नहीं है। फांसीवाद का एक बहुत ही निश्चित सिद्धांत है कि वे व्यक्तिगत सत्ता पर सबसे अधिक बल देते हैं। इसी आधार पर फांसीवादी शासकों ने घोषणा की थी कि इटली में स्थापित फांसीवाद शासन सैद्धांतिक दृष्टि से भी पूर्ण है। बिना किसी मौलिक विचारधारा के कोई भी व्यवस्था अधिक दिनों तक टिकी नहीं रह सकती। फांसीवाद तथा नाजीवाद दोनों की अपनी एक निश्चित सिद्धांतावली है। हम इस सिद्धांतावली की आलोचना कर सकते हैं, परंतु उसके अस्तित्व से इनकार नहीं किया जा सकता। जी एच सेबाइन भी फांसीवादी और नाजीवादी दर्शन के अस्तित्व से इनकार नहीं कर सके। मुसोलिनी ने लिखा है, फांसीवाद एक धार्मिक कल्पना है जिसमें व्यक्ति को एक उच्चतर कोटि की विधि से संबंधित देखा जाता है। ये विधि व्यक्ति की लक्ष्यात्मक दृष्टि होती है और वह उसे एक आध्यात्मिक समाज की जागरूक सदस्यता प्रदान करती है। ऐसे ही हेगेलवादी राज्य की आधुनिक व्याख्या इसे ही कह सकते हैं। फांसीवाद एक और तो मार्क्स के इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या को अस्वीकार करता है और दूसरी ओर प्रजातांत्रिक व्यक्तिवाद राष्ट्र फांसीवाद का अंतिम और मौलिक आधार है। राष्ट्र को ही वे सबसे बड़ा नैतिक जीव मानता है। फांसीवाद की परिभाषा करते हुए बस्टीन ने लिखा है कि फांसीवाद एक एकाकी दल के अधिनायकत्व के अंतर्गत शासन तथा समाज का सर्वाधिकारवादी संगठन है जो अत्यधिक राष्ट्रवादी, जातिवादी, सैनिकवादी तथा साम्राज्यवादी है। स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के विरुद्ध फांसीवाद ने उत्तरदायित्व, अनुशासन और व्यवस्था का नारा लगाया। मुसोलिनी के अनुसार फांसीवाद 19वीं शताब्दी के प्रजातांत्रिक उदारवाद से बचने का एकमात्र मार्ग है। फासीवाद को परिभाषित करने के साथ साथ यह स्पष्ट करके कि फासीवाद प्रजातांत्रिक उदारवाद का विरोधी है, मुसोलिनी ने अपने आप को फासीवाद का महत्वपूर्ण प्रणेता स्थापित करने का सफल प्रयास किया है। तो चूंकि मुसोलिनी ही इसका प्रणेता है, मुसोलिनी ही इसका धारण करता है और उसी ने इस विचारधारा को आगे बढ़ाया, इसलिए मुसोलिनी के विचार बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। फासीवाद के उत्थान की क्या पृष्ठभूमि रही, इस पर हम नज़र दौड़ाएंगे। बीसवीं शताब्दी में इटली में फासीवाद और इसके प्रणेता के रूप में बेनिटो मुसोलिनी के अभ्युदय के कारण अनेक थे, जिनकी संक्षिप्त व्याख्या निम्न प्रकार से प्रस्तुत की जा रही है, जिससे स्पष्ट हो जाता है कि बीसवीं शताब्दी से इटली में फासीवाद के अभ्युदय में मुसोलिनी की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण थी। बीसवीं सदी में इटली में मुसोलिनी के नेतृत्व में फासीवाद एक आंदोलन, राजनीतिक, सामाजिक तथा आर्थिक व्यवस्था की कार्यपद्धति एवं एक राजनीतिक विचारक के रूप में विकसित हुआ था। किंतु इटली में फासीवाद के अभ्युदय अभ्युदय की जड़ें मध्य युग से ही पनप रही थी, जबकि रोमन साम्राज्य के बाद इटली एक छिन्न भिन्न राष्ट्र हो चुका था। मध्य युग में इटली के कवि दांते के विचारों में सर्वप्रथम फासीवाद के कुछ लक्षण मिलते हैं। सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में इटली को एक शक्तिशाली राष्ट्रीय राज्य के रूप में निर्मित करने के उद्देश्य से वहाँ के एक प्रसिद्ध कूटनीतिज्ञ मैकियावेली ने प्रिंस तथा डिस्कोर्सेज नामक रचनाएं प्रस्तुत की थी। 1861 में राजा विक्टर इमैनुअल ने इटली में इंग्लैंड के नमूने का संसदीय लोकतंत्र तंत्र स्थापित किया, परंतु वहाँ की अशिक्षित तथा लोकतंत्री परंपराओं के प्रति चेतना शून्य जनता के लिए ऐसे लोकतंत्र की सफल क्रियान्विति संभव नहीं थी। प्रथम विश्व युद्ध में इटली का प्रवेश भी राजनीतिक दलों के मध्य विवाद का विषय बना रहा। अंततः इटली मित्र राष्ट्रों का पक्ष लेकर युद्ध में शामिल हो गया। युद्ध की समाप्ति पर 1919 में वारसाई की संधि से इटली को घोर निराशा का सामना करना पड़ा। विजयी राष्ट्रों ने न तो उसे युद्ध की लूट के लाभ का साझी बनाया और न ही उसे उन उपनिवेशों की प्राप्ति हुई जिनकी उसे पूर्ण आशा तथा आकांक्षा थी। उसे विजयी राष्ट्रों के हाथों महान धोखा तथा अपमान सहना पड़ा। युद्ध में इटली को पर्याप्त धन व्यय करना पड़ा, परंतु युद्धोत्तर काल में उसके साधन इतने सीमित रह गए कि उसके कारण देश में भारी आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया। ऐसी आर्थिक गिरावट संपूर्ण यूरोप में व्याप्त थी, किंतु इटली के समान सीमित साधनों वाले देश को इस संकट का सामना करने की शक्ति नहीं थी। देश में उग्र तथा उदार दोनों प्रकार के समाजवादी दल थे। ऐसी स्थिति में वहाँ की लोकतांत्रिक सरकार इन सब संकटों से देश की जनता को बचा सकने में असमर्थ प्रतीत हो रही थी। अतएव देश को इस गिरती हुई दशा से ऊपर उठाने तथा देश को समृद्ध बनाने, साथ ही जनता में विश्वास उत्पन्न करने के निमित्त एक सुदृढ़ सरकार तथा ठोस कार्यक्रम की आवश्यकता थी। मुसोलिनी के व्यक्तित्व में तथा नेतृत्व में इटली को एक ऐसी महान विभूति प्राप्त हुई जिसने लगभग 25 वर्ष तक अपने कार्यक्रमों तथा विचारों को वह रूप प्रदान करने की चेष्टा की, जिसने इटली, यद्यपि इटली को युद्धोत्तरकालीन दुर्दशा, दुर्दशा से तो बचाने का प्रयास किया, परंतु उन्हें उग्र तथा आतंकवादी बना दिया। अंततः दूसरे विश्व युद्ध में इन सब का विनाश ही हुआ। ये था फांसीवादी अधिनायक तंत्रवाद, जिसका नेता मुसोलिनी था। इटली में फांसीवाद के उदय के बहुत सारे कारण हुए। कुछ परिस्थितियों का जिक्र अभी किया, वर्साई की संधि से उत्पन्न निराशा, लेकिन और भी बहुत सारे ऐसे कारण थे जिनकी वजह से इटली में अधिनायकवादी विचारधारा, या यूँ कहे कि बहुत ही कट्टर विचारधारा जिसे फासिस्ट नाम दिया गया, उसका उद्भव हुआ और उसका नेतृत्व किया बेनिटो मुसोलिनी ने। इटली में इसके प्रसार प्रचार के क्या-क्या कारण थे, या इटली में और आ, फासिस्ट कौन-कौन थे, इन सब परिस्थितियों का आ, जो है अध्ययन हम अगले।